हेलो फ्रेंड वेलकम टू फ्लिकर ग्राफिक आज मैं आपको लाइफ इस्टार इमेज कैसे बनाते हैं उसके बारे बताऊंगा आप अपने प्रोडेक्ट को किसी इमेज में एड कर सकते हैं और बाहर इसकी बहुत रिकार करता है तो सबसे पहले आप अपने प्रोडेक्ट को क्रॉप कर लीजिए जैसे मैं कर रहा हूं पैन टूल से कर लीजिएगा यह वीडियो मैं थोड़ा फास्ट कर देता हूं आप जिस image में आपने product को show करना जाते हैं उसमे product को ले आईए पहले और बिल्कुल angle बिल्कुल सीधा रखेगा जैसे देखो मैं रख रहा हूँ नो वैसे आपको भी रखना है उसके बाद आप अपने ctrl T press करके product को बिल्कुल सीधा कर दीजिगा व्रैप कर लिजिगा उसके एक new layer ले लिजिएगा और थोड़ी product के add जोते हैं उसको retouching जरूर करिएगा कि product उसको blend हो जाए उस पर तो यह काम बिल्कुल आसानी साब करना है और इस जिस layer पर आप करेंगे retouching उसको clip करना बिल्कुल मत भूर नहीं और मैंने आपको बता रहे है क्लिप कैसे करते है और की प्रेस करके उस layer पर क्लिक करेंगे माउस के left बटन से और जैसे आपके यह retouching काम complete है shadow हम देंगे shadow आपको कैसे देना है flow आप बिल्कुल अपने इसाब से 10 से 12 में आपको बताना चाहूंगा कि 10 से 12 ही रखिए ज्यादा flow ना रखें और धीर धीर नीचे की तरफ shadow दीजिए यहां तो आप shadow एक ऐसे भी टेक्निक से दे सकते हैं जैसे मैं दे रहा हूं आप shadow दे दीजिए दोनों तरफ कि shadow से ही आपका product realistic लगेगा बिना shadow के product आपका realistic लेगा अब इस लिए को मैं mask कर रहा हूं और side side से थोड़ा इसको मैं delete कर रहा हूं और मैं आपको अपने पिछले वीडियो में बता रखा है कि कैसे mask करते हैं तो मेरा अगर आपने वीडियो नहीं देखें बाकी वीडियो तो आप जरूर देखिए यह इडियो भी दीरे-दीरे flow बहुत कम रखके उसको delete करना start कीजिएगा अब एक थोड़ा मैं shadow आगे की तरफ भी दे रहा हूं जब product अगर शो हो रहा है तो वो उसकी shadow बहुत जरूरी है बिना shadow के आपको product real नहीं लगेगा मैं आपको बार-बार यही बता रहा हूं तो shadow पर ज्यादा से ज्यादा वर्क कीजिएगा और हलके-लके flow कम करके shadow जरूर दीजिएगा और बाएर इसकी बहुत requirement चाता है और इससे आप अच्छा पैसा earn कर सकते हैं अब flow मैं थोड़ा कम कर रहा हूं अब मैं इसको इसमें yellow shadow भी दूँगा क्योंकि product में glass yellow है तो इसलिए मैं इसमें yellow shadow भी दे रहा हूं जिससे यह product लगे कि यह real में यहाँ पर ही है उसके बाद एक मैं इसकी new layer ले लूँगा और copy करके नीचे लग दूँगा एक mirror shadow के लिए तो mirror shadow के लिए आपको ctrl T से आपको देना है और बिल्कुर set जरूर कीज़ेगा इसको सीधा जरूर करेगा कि वह realistic लगे mirror shadow हरतम नीचे की तरफ होता है इसलिए और आप बाखी प्रोडेक्ट में दे सकते हैं कि कैसे shadow है तो वैसा ही shadow आपको देना है आ मैं थोड़ा नीचे की तरह और शेड़ो दूँगा कि यह इसमें रियल जैसा ब्लेंड कर ले इस लाइफ इस्टाल फोटो जो बाहर मांगता है इसमें पूरा खेड़ शेड़ो कई है और जो जो मेरे चैनल पर न्यू है मुझे सब्सक्राइब करना बिल्कूर मत भूलेगा म मैं ऐसे डी वीडियो लेकर आता रहता हूं और बैल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा जो मेरे नए वीडियो आती आपको पता चल जाए और आप इसे फ्लो कम ज्यादा अपने इसाब से कर सकते हैं और मैंने इसको स्मार्ट आपजेट में इसलिए को ले लिया है और बलर क है अगर में यह बलर नहीं करूंगा तो यह सिल द्फियल लगेगी इसलिए मैं सो कर रहो है ब्लेंड कराने की कोशिघए कर रहा हो इसलिए मैं हल्का हल्का side में blur दे रहा हूं और पीछे की तरह मैंने बहुत ज्यादा shadow blur किया है और आगे साइडंग मैं कर रहा हूं बस तो आप देख सकते हैं ये और आपका shadow flow opacity आप अपने हिसाब से देखिएगा कम ज्यादा जैसे करना हो आपको तो इस तरह आप अपने image को किसी भी stock photo में convert कर सकते हैं यह आपकी image ready हो गई है realistic shadow आप कम ज्यादा अपने coding करिएगा और मुझे आप facebook पर अपने कोई stock image बना के मुझे बताइए कि आपने कैसे बनाई है thank you so much